guna में भारी बारिश से दो दिन रौद्र रूप दिखाने के बाद अब पार्वती नदी का पानी अब उतरने लगा है। पार्वती नदी के पास के लगभग 10 गाँव पार्वती की बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। हजारों नागरिकों को सुरक्षित स्थान पर पहुँचाया गया। लगभग 300 नागरिक बाढ़ के पानी में फंस गए, जिन्हें प्रशासन और एसडीआरएफ की टीम ने रेस्क्यू किया है। पार्वती का पानी तो अब उतर गया है, लेकिन अपने पीछे बर्बादी के निशान छोड़ गया है। जिस गाँव में पानी भरा, वहाँ खाने पीने की चीजों सहित सामान तक बह गया। कितने मवेशी इस बाढ़ में बहे, इसका अभी कोई हिसाब नहीं है। पानी उतरने के बाद ग्रामीण अब अपने बर्बाद हो चुके हैं घरों और बह चुके सामान तलाश रहे हैं। अधिकतर ग्रामीण अपने बर्बाद हो चुके घरों को समेटने में लगे कि कहीं उजड़े घर में कुछ बचा हो। जिनके पक्के घर थे वह तो छतों पर तलाश रहे हैं। अधिकतर ग्रामीण अपने बर्बाद हो चुके घरों को समेटने में लगे हैं कि कहीं उजड़े घर में कुछ बचा हो। जिनके पक्के घर थे वह तो छतों पर अपना कुछ सामान ले गए, जिससे वह सुरक्षित बच आए। हालाँकि बाढ़ का पानी लगातार बढ़ता जा रहा था, जितना हो सका उतना सामान समेट लिया। जब पानी का स्तर ज्यादा हो गया तो ग्रामीण निकलकर स्कूल में पहुँच गए। कुछ ने छतों पर रात गुजारी। गाँव में एक घर में परिवार का सब कुछ बाढ़ में बह गया। किसी तरह खाना पकाने के कुछ सामान बचा पाए, लेकिन चूल्हा गैस बह गया। सामान तो था लेकिन पकाने के लिए कुछ नहीं था, तो महिला ने मटकी को फोड़कर उसका चूल्हा बना लिया। उसी पर किसी तरह खाना पकाया जा रहा था। गाँव में जितने घरों में पानी भरा, सभी में गेहूँ के ड्रम फूट गए थे और खाने का गेहूँ गीला हो गया। सबसे ज्यादा नुकसान कच्चे घरों में हुआ है। तेज बहाव में ये कच्चे घर टूट गए। गाँव में लगभग एक दर्जन कच्चे घर गिर गए। गाँव की धापो बाई का कच्चा मकान भी इस दौरान गिर गया। उन्हें संभलने का मौका ही नहीं मिला। पूरा घर मलबे में तब्दील हो गया। खाने पीने का सामान, ओढ़ने बिछाने का सामान, गेहूँ, प्याज, भूसा सब कुछ मकान में दब गया। तीन दिन से स्कूल में समाज गुजार रही है। घर में चूल्हा तक नहीं जला। प्रशासन की ओर से जो खाना भेजा गया वहीं खाकर काम चला रहे हैं। एक दर्जन घरों के यही हालात थे। वहां कुछ भी नहीं बचा, सब मलबे में तब्दील हो गया था। फसलों को भी नुकसान हुआ।